सरकार विकास के लाख दावे कर ले, लेकिन पहाड़ों में जिंदगी बिताना किसी पहाड़ से कम नहीं है। बीते दिनों हुई बारिश से chamoli जिले की कई सड़कें आज तक बंद हैं। प्रशासन भले ही अपनी मजबूरियां गिनाकर इन परेशानियों से पल्ला झाड़ ले, लेकिन ग्रामीणों को रोजमर्रा की इन समस्याओं से खुद ही पार पाना पड़ता है। आप जो तस्वीरें देख रहे हैं वो दसौली ब्लॉक के दूरस्थ क्षेत्र ईरानी की हैं, जहां बारिश की वजह से हफ्तों से सड़क बंद है। लोग मरीजों को उनतीस किलोमीटर कंधे पर उठाकर अस्पताल पहुंचा रहे हैं। आप खुद देख सकते हैं ऊबड़ खाबड़ रस्तों में कंधों पर मरीज को लेकर चलना कितना मुश्किल है। स्थानीय निवासियों का कहना है कि आपदा के इतने दिन बीत जाने के बाद भी प्रशासन ने इस तरफ ध्यान नहीं दिया, जिसकी वजह से सड़कें आज तक बंद है। लोगों के पास खाने का सामान तक नहीं बचा।
ये बारिश के इस मौसम में जिस तरह से बारिश हो रही है, कभी बहुत तेज़ मूसलाधार बारिश हो जाती है, कभी मध्यम गति की बारिश हो रही है। इससे जो है जितने भी लिंक रोड है हमारे क्षेत्र के, सारे के सारे तेरह चौदह लिंक रोड बंद हो रखे हैं, जिस पे कि शासन प्रशासन ने अभी कोई ध्यान दिया नहीं है। कब तक वो खुलेंगे इसका भी कोई सही सा आंकलन प्रशासन ने किया नहीं है। और इसकी वजह से जो है जो ग्रामीण क्षेत्रों में जो लोग हैं, जो बीमार हैं, जैसे कि महिलाएं हैं, जो गर्भवती महिलाएं हैं, उनको लाने में जो है बड़ी दिक्कतें हो रही है। पालकी और कंडियों के सहारे उनको जो है अस्पताल तक पहुंचाया जा रहा है। और खाद्यान्न की बहुत मात्रा में यहाँ पे जो है कमी हो गई है। खाद्यान्न की आपूर्ति नहीं होने से भी ग्रामीण बहुत परेशान हैं। गैस की आपूर्ति भी यहाँ पे जो है सुचारू ढंग से नहीं हो पा रही है, जिससे कि लोगों में जो है भारी क्षोभ भी है और लोग जो है खाने बनाने के लिए भी मोहताज हो रखे हैं। जगह जगह पहाड़ियाँ दरक रही हैं, जिसकी वजह से रोड़े रोड़े बंद हैं और ये रोड़े कब तक खुलेंगी ये भी पता नहीं है। शासन प्रशासन के इस ढीले रवैये से ग्रामीणों में।
मरीजों को तो परेशानी हो ही रही है, इसके साथ ही गांव के कच्चे रास्तों में तो इतना कीचड़ भरा है कि गैस की गाड़ियां रास्ते में ही फंस गई। तो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि गांव तक मूलभूत सुविधाएं को पहुंचाना कितनी बड़ी समस्या होगी। यहां तक कि लगातार बारिश की वजह से पहाड़ों में पानी का नाला फूट रहा है, जिसकी वजह से बच्चों को जान जोखिम में डालकर स्कूल जाना पड़ता है। अब प्रशासन इन पहाड़ जैसी जिंदगी को आसान करने के लिए क्या कदम उठाती है, ये तो वक्त ही बताएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए chamoli से पूरन सिंह की रिपोर्ट।